Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज के इस में AEW Dynamite in March 27 पे अपना रिव्यू पेश करूंगी। तो चले देर ना करते हुए स्टार्ट करते हैं। AEW Dynamite में शो के स्टार्ट में Will Ospreay versus Shibata का मैच बिगिन होता है, जिसमें Will Ospreay victory pickup कर लेता है। Then back stage Renee Paquette Young Bucks का इंटरव्यू करती है, जिसमें यंग बक्स सेज के लास्ट वीक कज़ुचिका ओकाडा ने कॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप को विन कर लिया है एंड now हम टैग टीम चैंपियनशिप के टूर्नामेंट में क्वालिफाई करने वाले हैं। एंड then Renee Paquette के साथ फिस्ट पंप करके जाते हैं। And then Young Bucks Private Party को डिफीट करके टूर्नामेंट का मैच विन कर लेते हैं। And then Mercedes Mone entry करती है एंड कमेंट्री टेबल पर बैठ के टीबीएस चैंपियनशिप के लिए होने वाले women fatal four way match को वॉच करती है। एंड इस फैटल फोर वे मैच में Anna Jay, Skye Blue, Willow Nightingale and Kris Statlander होती है। Match was absolutely good. Anna Jay good performance देती है, but end of the match Willow Nightingale Anna Jay को पिन करके विक्ट्री पिकअप कर लेती है। And then after the match Julia Hart आकर विलो नाइट एंगल को अटैक करती है। एंड then Mercedes Mone की तरफ देखकर स्टे डाउन करती है। सो let's see कि Julia Hart से आखिर टीबीएस चैंपियनशिप कौन लेता है। Then back stage Renee Paquette, Chris Jericho and FTW champion Hook का इंटरव्यू करती है एंड क्रिस जेरिको से पूछती है कि आपने लास्ट वीक कहा था कि आपके पास हुक के लिए एक प्रपोजल है एंड वो प्रपोजल क्या है, जिसमें क्रिस जेरिको सेज के हुक मैंने तुम्हारे साथ मैच किया एंड मुझे रियलाइज हुआ है कि तुम वर्ल्ड चैंपियनशिप मटेरियल बन सकते हो एंड इसके लिए मैं तुम्हें मेंटोर कर सकता हूँ। जिस पे हुक सेज के मुझे आपका आइडिया बहुत पसंद आया एंड मुझे अच्छा लगेगा कि अगर आप मुझे मेंटोर करोगे। Then back stage एक डायरेक्टर टोनी स्टॉर्म का एंट्री करता है एंड टोनी स्टॉर्म को thanks कहता है कि आपने इस टाइम में विमेंस डिवीजन को रेलिवेंट किया है। And then main event of the evening Swerve Strickland versus Konosuke Takeshita का for the world heavyweight championship के नंबर वन कंटेंडर का मैच बिगिन होता है, जिसमें end of the match Swerve Strickland victory pickup कर लेता है। And then back stage Samoa Joe ये वॉच करता है एंड then Renee Paquette आकर समोआ जो का इंटरव्यू करती है। समोआ जो सेज के मैं स्वर्व स्ट्रिकलैंड को ये बताना चाहता हूँ कि वो चैंपियनशिप मटेरियल नहीं है। एंड यहीं पे शो ऑफ एयर होता है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन प्रेस कर दे एंड comment सेक्शन में अपनी कीमती राय के साथ जरूर कीजिएगा एंड वीडियो को शेयर करना भी मत भूलिएगा। तो तब तक stay happy, stay healthy and keep watching my videos. Goodbye.